मोहरा नब्बे के दशक की ब्लॉक बस्टर एक्शन फिल्मों में से एक थी, जिसमें रिमैंस का बूल बाला था और जो मैलोडी के डॉमिनेटिंग वाल एक दशक में मोहरा हिट गानों से भरी एक अलबम थी पर फिल्म को लोगप्रिय बनाने में इस फिल्म के एक अलाकारों की एहम भूमी का रही जिन्होंने अपने दमदार एक्टिंग और आक्शन से इस फिल्म को ब्लॉक बिस्टर बनाया उनीक अलाकारों में से एक हैं अबनीता नशीर अदिन शाह इस फिल्म में मिस्टर जिंदल का करदार बखू भी निभाया था जो समाधान समाचार पत्रों के मालिक होते हैं और क्रूड ड्रग लॉर्ड भी होते हैं जो लोगों को बहला कर उनसे ड्रग सप्लाई करवाता है और अपने फायदे के लिए मरवा देता है लेकिन इस फिल्म में खोखार खलनाएक मिस्टर जिंदल का करदार बखाने वाले अबनेता नसीर अदिन शाह के बारे में तो आप सब जानते हैं पर क्या आप इनकी रियल लाइफ फैमिली के बारे में जानते हैं कि वो क्या हैं, कैसे दिखते हैं और क्या करते हैं इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको अबनेता नसीर अदिन शाह की फैमिली से रूबरू करवाने वाले हैं तो आप हमारे साथ इस वीडियो के एंट तक बने रहें और बॉलिवुड के इस most talented actor के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बॉलिवुड के दिगर जबनेता नसीरुदीन शाह का जन्म हुआ 20 जुलाई 1950 को 12 बंकी उत्तर प्रदेश के मिडल क्लास परिवार में। इनके इस परिवार में इनको मिलाकर 11 लोग हैं। अगर बात करें इनके माता पिता की तो बता दें इनके पिता का नाम है अली मुहमर शाह, इनकी मा का नाम फारुख सुल्टान, पेशस एक housewife थी। वही इनके माता-पिता की एक ही तस्वीर मौझूद है क्योंकि इनके माता-पिता ही हमेशा लाइम-लाइट से दूर रहते हैं। इनकी माता-पिता की बात बात करते हैं इनके भाई की तो बता दे इनके दो भाई हैं जुन में से बड़े भाई का नाम है उद्दीन शाह जो पेशस एक लेफटनेंट जनरल हैं और इनके छोटे भाई हैं जो लाइम लाइट से दूर रहते हैं और अपनी नीजी लाइफ में व्यस्त हैं इसलिए उनकी एंटरनेट पर कोई तस्वीर नहीं ना कोई जानकारी है अब अगर बात करें इनके दिल के सदस्यों की तो आपको बता दे इनकी पत्नी का नाम है रतना पाठक जो पेश से इनी की तरह भनेतरी हैं जिनसे इन्हें 1970 और 80 के दशक में प्यार हुआ और 1 अप्रेल 1982 को इन्हों ने रतना पाठक से शादी कर ली जिनसे इन्हें दो बेटे हैं इमाज शाह और विवान शाह अलाकि शाह ने अपनी पहली पत्नी मनारा सीक्री को तलाग दिया जिनसे इन्हें एक बेटी है हीबा शाह अब आगे बात करें इनके बच्चों की तो हाँ इनके बड़े बेटे का नाम है विवान शाह जो 31 साल के हैं जो पेशे से अक्टर हैं और इनकी गल्फरेंड का नाम है अक्षरा हसन जिनसे ये जल्द ही शादी करने वाले हैं अब अगर बात करें इनके छोटे बेटे की तो उनका नाम है इमान शाह जो 30 साल के हैं और पेशे से आक्टर हैं और ये सबा अजाद के साथ रिलेशन्शिप में हैं तो आपका क्या कहना है अब नेता नसिर अदिन शाह के परिवार के बारे में अपनी राइक कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें